नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका studyiq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आपने Public Accounts Committee के बारे में ज़रूर सुना होगा, ये हमारी पार्लियामेंट की सबसे ओल्डेस्ट कमिटी है। इसको 100 साल पूरे होने जा रहे हैं, तो आज हम चर्चा करेंगे एग्जैक्टली कि 100 साल पूरे होने पे किस तरह से फंक्शन करती है, क्या इसमें रिफॉर्म्स हैं, क्या इसमें कुछ त्रुटियाँ हैं, अगर हैं तो कैसे उसको ठीक करें। जैसे अभी हाल ही में एक न्यूज़ आर्टिकल भी आया था कि पाकिस्तान जो था वो एक अमंग कॉमनवेल्थ इन्वाइटीज था 100 साल पूरे करने, मार्क करने के लिए पार्लियामेंट की पीएसी को, मतलब पार्लियामेंट की पीएसी को 100 साल पूरे हो गए। इससे पता चलता है कि 1921 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। तो कभी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए कि सबसे ओल्डेस्ट कौन सी parliamentary committee है, तो वो है Public Accounts Committee. करती क्या है एग्जैक्टली, इसका क्या काम है? ये एक एग्जीक्यूटिव अकाउंटेबिलिटी को मेंटेन करती है, इंश्योर करती है, मतलब जो भी सरकार खर्चा करती है उसका पोस्टमार्टम करती है, उस खर्चे को की देखरेख करती है कि सही से खर्चा हुआ है या नहीं हुआ है। फिर अपनी रिपोर्ट जो है वो पार्लियामेंट को सबमिट करती है और फर्दर उस पर पार्लियामेंट चर्चा करती है। करंटली हम बात करें, देखिए इसका जो चेयरमैन है वो इस समय कांग्रेस जो कांग्रेस के जो लीडर हैं लोकसभा में, यानी जो member of largest opposition party है यहाँ पे, क्योंकि आप देखेंगे कि लीडर ऑफ अपोजिशन तो अभी एलओपी की तो पोस्ट खाली पड़ी हुई है, वो तो अभी तक किसी को नहीं दी, तो लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी जो कि कांग्रेस है उसके सुधीर अधीर रंजन रंजन चौधरी जो हैं वो पीएसी को हेड कर रहे हैं। तो सबको जानेंगे इस वीडियो में, जानेंगे एग्जैक्टली क्या क्या इस पीएसी के बेनिफिट्स होते हैं, कैसे ये अकाउंटेबिलिटी को मेंटेन रखती है, एग्जीक्यूटिव चेक रखती है और सरकारी खर्चे की कैसे देखरेख करती है। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं at the rate Kapil live पे, यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। At the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मंथ एंड सेल चल रही है हमारे UPSC, एसएससी, बैंकिंग सारे प्रोग्राम्स पे, अनलिमिटेड प्रोग्राम्स आप देख रहे हैं, यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है आपके नीड के अकॉर्डिंग आप इसे परचेज कर सकते हैं। बस ये डिस्काउंट गेट थर्टी लगाइए और एक्स्ट्रा डिस्काउंट के साथ आप इसको ऐप या वेब से परचेज कर सकते हैं। तो कुछ जानने की कोशिश करते हैं ऑर्गेनाइजेशन, फंक्शन और ड्यूटीज़ क्या हैं। देखो इसको पार्लियामेंट हर साल कॉन्स्टिट्यूट करती है, याद रखना एक कमेटी का टेन्योर एक साल का होता है। काम क्या होता है? एग्जामिन करना अकाउंट्स को, अप्रोप्रिएशन देखना, मतलब क्या पैसा अप्रोप्रिएट हुआ था, कितना खर्च हुआ, कितना सरकार के खाते में बचा है। साथ ही साथ एनुअल फाइनेंस अकाउंट्स को सरकार के देखना, या फिर ऐसे कोई भी अकाउंट्स जो पार्लियामेंट इस कमेटी के सामने रखे समय समय पे। लेकिन यहाँ पे कहा जाता है कि जो पब्लिक अंडरटेकिंग्स हैं, government कंपनीज हैं, जो कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स के अंडर आती हैं, उसके अकाउंट्स ये चेक नहीं करती है। तो यहाँ पे ये बात ध्यान रखिएगा कि कोई भी पार्लियामेंट इनको टास्क दे वो ये करती है, अपने टास्क हैं इसके, लेकिन एक कमेटी अलग से भी चलती है, कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स, वो पीएसयूज के अकाउंट्स को देखती रहती है। अब यहाँ पे कहते हैं ओल्डेस्ट है, 1921 की सबसे पहली parliamentary committee एस्टैब्लिश की गई थी, ब्रिटिशर्स के टाइम की है। अब इसके मेंबर्स की बात कर लेते हैं, टोटल 22 मेंबर्स इसमें रहते हैं। लोकसभा के मेंबर्स ज़्यादा हैं, राज्यसभा के कम हैं। 15 मेंबर्स इसमें लोकसभा के हैं, 7 मेंबर्स इसमें राज्यसभा के हैं। अब बात आती है चेयरमैन कौन अपॉइंट करता है, जैसे हमने देखा अधीर रंजन चौधरी जो है इसके चेयरमैन हैं। चेयरमैन अपॉइंट करने की पावर स्पीकर के पास। और एक लंबा यहाँ पे कन्वेंशन चला रहा है कि जो ऑपोजिशन पार्टी है, लार्जेस्ट ऑपोजिशन पार्टी है, या जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन है, उन्हीं को इसका चेयरमैन बनाया जाए। और तब से कन्वेंशन चलता आ रहा है। बात करेंगे फंक्शंस। अच्छा, पहली चीज़ ये कॉन्स्टिट्यूशन में इसका मेंशन कहीं नहीं मिलेगा आपको, पार्लियामेंट के रूल्स में इसका मेंशन मिल जाएगा। फंक्शंस की बात कर लेते हैं। ये अप्रोप्रिएशन को स्क्रूटनाइज करती है, सरकार के खर्चों को स्क्रूटनाइज करती है और फाइनली फिर इसकी रिपोर्ट cag के पास भी जाती है। अभी करती कैसे कैसे और क्या क्या चीज़ों को चेक करती है। सबसे पहले ये देखती है कि जो सरकार के खाते में पैसा आया उसका क्या ठीक से यूटिलाइजेशन किया, मतलब कहाँ कहाँ पे उसको खर्च किया, खर्च किया तो कितना किया, बचा तो कितना बचा, तो ये अकाउंट यहाँ पे मैच करती है। साथ ही साथ ये देखती है कि बाकी जो एक्सपेंडिचर्स हैं वो ठीक से कंफर्म हो रहे हैं अपने खर्चों के अकॉर्डिंग, जो पैसा बचा है और जो पैसा कमाया है उसमें कोई खास कोई गैप तो नहीं है इस तरह का, मतलब कहीं और पैसा ऐसी जगह यूज़ तो नहीं हो गया जो हमें बताया नहीं जा रहा। साथ ही साथ कोई भी रीअप्रोप्रिएशन होता है पैसे का, उसको भी ये देखती है कि अकॉर्डिंगली जो रूल्स हैं, जो बजट में रूल्स डिफाइन किए गए थे उसके अकॉर्डिंग खर्च हुआ। साथ ही साथ इसकी ड्यूटी भी है कि उन अकाउंट्स को भी ये चेक करे जो स्टेट कॉर्पोरेशन के अकाउंट्स हैं, स्टेट ट्रेडिंग के अकाउंट्स हैं, स्टेट मैन्युफैक्चरिंग, मतलब ऐसी कोई सरकारी मैन्युफैक्चरिंग स्कीम चल रही है, government की कुछ अपनी फैक्ट्रीज हैं, उसको भी, उसके भी प्रॉफिट लॉस अकाउंट्स को ये मैनेज करती है, उनको स्टडी करती है। साथ ही साथ ये एग्जामिन करती है ऐसे इनकम और एक्सपेंडिचर को जो ऑटोनॉमस और सेमी ऑटोनॉमस बॉडीज के होते हैं और जिसका ऑडिट cag करती है। ठीक है, तो या फिर कोई ऐसा काम इनको जो प्रेसिडेंट दे दें या पार्लियामेंट बाय लॉ दे दे पीएसी को, वो करना पड़ता है। साथ ही साथ जो रिपोर्ट होती है cag की, जहाँ पे प्रेसिडेंट कहते हैं कि इस रिपोर्ट, जो ऑडिट की रिपोर्ट आई है इसको भी एक बार देख लो, तो ऐसा कोई भी रिसीट, ऐसा कोई भी स्टॉक ऑडिट, ऐसा कोई भी अकाउंट जो है उसको मेंटेन करती है, उसको चेक करती रहती है। साथ ही साथ ये भी देखती है कि अगर ऐसा कोई भी पैसा जो किसी सर्विस पे किसी फाइनेंशियल ईयर में स्पेंड हुआ है तो क्या वो अमाउंट ग्रांटेड से ज़्यादा है। लेटेस्ट से कि पार्लियामेंट ने सौ रुपये ग्रांट किया था और सरकार ने एक सौ दस रुपये खर्च कर दिया, तो इन चीज़ों का भी ये देख रेख करती है और अकॉर्डिंगली अपनी रिकमेंडेशंस जो है वो बताती है। साथ ही साथ आप देखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं, क्योंकि ये एक एक रुपया जो सरकार स्पेंड करती है ना, जो पब्लिक मनी होता है, जो सरकार ने डिमांड किया होता है, जो सरकार ने खर्च किया होता है, ये उसका पूरा ब्यौरा चेक करती है। तो इससे क्या कह सकते हैं कि काफ़ी इंपॉर्टेंट कमेटी है, इसलिए सबसे ओल्डेस्ट भी है। साथ ही साथ ये कोई भी मनी जो जो स्पेंड हुआ है उसका रिकॉर्ड रखना, मनी के ग्रांट के बारे में देखना, ग्रांट को किस पर्पस के लिए यूज़ किया गया है, वो सब इसका देखने का काम होता है। ये साथ ही साथ ये भी <clears throat> एग्जामिन करती है कि कोई लॉस तो नहीं हुए, नेगेटरी एक्सपेंडिचर्स तो नहीं है, कहीं फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज तो नहीं है, कहीं सरकार ज़रूरत से ज़्यादा पैसा तो नहीं खर्च कर रही है, ठीक है, आय से ज़्यादा खर्चा तो नहीं कर रही है, सारी चीज़ें देखती है। साथ ही साथ ये भी देखती है कि कहीं ऐसा तो नहीं नेग्लिजेंस हुआ हो कहीं पे, सरकार ने ज़रूरत से ज़्यादा पैसा खर्च कर दिया, सौ रुपये में काम हो सकता है, सरकार उस काम के हज़ार रुपये दे रही है, तो ये सब चीज़ें चेक करती है जिससे कि कोई लॉस ना हो, कोई एक्स्ट्रा गेवेंस एक्स्ट्रा वेगेंस कोई खर्चा ना हो।
ये सारी चीज़ें जो है कमेटी अपने नोटिस पे लेके आती है और अल्टीमेटली मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट को से पूछती है कि भाई बताओ हमें आपने इस तरह का क्यों ज़्यादा खर्चा किया। अगर मिनिस्ट्री नहीं जवाब दे पाती तो डिसिप्लिनरी या एक एक्शन लेने की बात यहाँ पे की जाती है। एक्शन मतलब पार्लियामेंट लेती है, ये तो बस पार्लियामेंट को बता देती है कि देखो ये खर्चा यहाँ पे ज़्यादा हुआ। साथ ही साथ कोई भी ओवर खर्चा है डिपार्टमेंट कंसर्न का तो उसके ओपिनियन के थ्रू इसको डिसअप्रूव भी कर देते हैं। मतलब ये कह देती है कि इस, इस पर्टिकुलर मिनिस्ट्री को इतना खर्चा नहीं करना है, नहीं करना चाहिए, तो फिर अकॉर्डिंगली डिसअप्रूवल्स मिल जाते हैं। सबसे बड़ी बात है कि ये डिस्कशन भी करती है कि किस तरह से फाइनेंशियल डिसिप्लिन और प्रिंसिपल को मेंटेन रखा जाए। मतलब सरकार को समय समय पर डिस्कशन के थ्रू पार्लियामेंट को बताती रहती है, एग्जीक्यूटिव्स को बताती रहती है कि आपको क्यों ज़्यादा खर्चा नहीं करना है। कोविड का टाइम में आप यहाँ पे खर्चा मत करो, वहाँ पे खर्चा मत करो, सैलरीज में कट करो, ये सारी चीज़ें समय समय पे बताती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये इसकी जो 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 भी इसके रिपोर्ट्स होती हैं वो पार्लियामेंट के सामने रखी जाती हैं। तो इससे क्या होता है, पार्लियामेंट में चर्चा चलती रहती है कि सरकार ने कहाँ पे पैसा वेस्ट किया, कहाँ पे ओवर खर्चा किया, कहाँ पे खर्चा कम होना चाहिए था। अच्छा, साथ ही साथ जब ये cag की रेवेन्यू रिसीट्स की रिपोर्ट को स्क्रूटनाइज कर रही होती है तो सरकार के टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन के एस्पेक्ट्स को भी कंसिडर करती है। मतलब देखते हैं कि क्या सरकार टैक्सेशन में पीछे तो नहीं रह गई, क्या और टैक्स लगाने चाहिए थे, कहाँ कहाँ पे टैक्स लगाए जा सकते हैं। तो इस तरह के अंडर असेसमेंट के, टैक्स इवेजन के, नॉन लेवाइड ड्यूटी के, मिसक्लासिफिकेशन के लूप होल्स अगर कहीं टैक्सेशन लॉज में है तो वो भी ये समय समय पे बताती है। याद रखिएगा, ये यूजुअली आप इसको गलत मार्क करके आएंगे कि अरे पीएसी का तो काम ये नहीं होता। पीएसी का बिल्कुल ये काम होता है कि वो टैक्सेशन लॉज के प्रोसीजरल लूप होल्स को भी सरकार को बताती है और रिकमेंडेशंस देती है जिससे सरकार ज़्यादा रेवेन्यू कमा सके, कोई भी लीकेज है वो चेक कर सके, पैसा जो है ज़्यादा से ज़्यादा सरकार कमा सके। अगर टैक्सेशन लॉ में कोई फ्लॉ है, कोई इशू है, तो ये भी सरकार को बता देती है कि देखो आप इस टैक्सेशन लॉ को इस तरह से ठीक कर सकते हो तो हम और ज़्यादा इनकम या और ज़्यादा टैक्सेशन या टैक्से टैक्सेबल इनकम हम जनरेट कर पाएंगे। साथ ही साथ बात आ जाती है कि कुछ इसमें देखो इश्यूज ज़रूर हैं। इश्यूज ये हैं कि देखो इसके पास ना कोई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं है पिनलाइज करने की, ये बस रिपोर्ट दे सकती है, ठीक है, ये बता सकती है कि सरकार ने सही किया नहीं किया। अब बाद में पार्लियामेंट को देखना है, पार्लियामेंट इसकी रिपोर्ट पे नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करे, सरकार से जवाब मांगे, हल्ला करे, मीडिया को बताए, वो बाकी लोग जाने, पार्लियामेंट जाने, लेकिन ये बस पार्लियामेंट को बता देती है कि देखिए सरकार ने खर्चा गलत किया, ज़्यादा किया, कम किया। इसलिए कहा जाता है पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन है। भाई अब खर्चा हो गया तो सरकार कहेगी हाँ अगली बार से नहीं करेंगे, अब खर्चा हो गया तो हो गया। तो ये पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन करती है, जब खर्चा हो जाता है तो बताती है कि वो एक्स्ट्रावेगेंस था या नहीं था। पहले से इसके पास कोई पावर नहीं है जिससे पहले से एक रोड मैप बना के सरकार को दे दे कि देखिए आपको इससे ज़्यादा इस पर्टिकुलर हेड में खर्चा नहीं करना। डे टू डे एग्जामिनेशन में इसका कोई रोल नहीं रहता है, साल के अंत में बैठती है, ठीक है, जब साल खत्म होने वाला होता है खर्चों की लिस्ट आ जाती है तब होता है। सबसे बड़ी बात है ये इशू कर सकती है आ, मतलब मिनिस्ट्री से पूछ सकती है, लेकिन उनको ऑर्डर्स नहीं दे सकते कि आप एक्सपेंडिचर कम करो। और सबसे बड़ी बात है प्रोहिबिट करने का कोई भी एक्सपेंडिचर प्रोहिबिट करने की इसके पास कोई पावर ही नहीं है। सरकार चाहे तो वो ज़्यादा खर्चा कर दे, बाद में बस यही कहेगी कि सरकार को इतना खर्चा नहीं करना चाहिए था। तो एक तरह से बस सरकार का क्रिटिसिज्म कर सकती है, भाई यही कह सकते हैं कि गलत हुआ, चिंतन व्यक्त कर सकते हैं कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए था, ऐसा नहीं होना चाहिए था, टाइप चीज़ें। तो लेकिन अल्टीमेटली जो रिफॉर्म्स हैं वो बहुत ज़्यादा सॉर्ट आफ्टर हैं कि इसमें रिफॉर्म्स नेसेसरी हैं, मैंडेटरी हैं। इन रिफॉर्म्स के चलते ही जो सरकार है वो बेटर कर पाएगी। तो एक तरह से ये कह सकते हैं कि ये अकाउंटेबिलिटी जो है इंश्योर करती है सरकार की, जिससे सरकार डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग करे और फिस्कल फंक्शनिंग जो है वो प्रूडेंट रहे। प्रूडेंट मतलब लोगों के हित में रहे, कम से कम पैसा खर्च करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा उस पैसे का बेनिफिट लोगों तक पहुंचे। तो यही हमें जानना था पीएसी के बारे में, क्योंकि सौ साल हो गए हैं तो इस पर एक एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आ सकता है। तो आशा करता हूँ क्लियर हो गया होगा टॉपिक। मिलेंगे अगले सेक्शन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.